Students, last class में हमने देखा था atomic radius स्टार्ट किया था हमने, तो उसमें हमने cavalent radius, metallic radius और vander wall radius पढ़ लिया था। Now we will discuss about the ionic radius. So आज का टॉपिक रहेगा ionic radius. तो जैसे कि वर्ड बता रहा है, ionic radius means the radius of the ion, radius of ion. Ion हमारे पास दो टाइप्स के आयन्स होते हैं, कटायन एंड अनायन। सो ये हमारे पास दो टाइप्स के आयन्स होते हैं, कटायंस एंड आयन्स। कटायंस कैसे बनते हैं? They are form by loss of electron. कोई भी एटम जब इलेक्ट्रॉन लॉस कर देता है तो कटायन बनता है and anion is form by the gain of electron. ये हमें पता ही है पहले से ही, इसमें कोई नई बात नहीं है। देखो साइज़ का वेरिएशन कैसे आता है, अगर हम बात करें कटायन की, इन केस ऑफ कटायन, तो इसको समझने से पहले हम देख लेते हैं कि what are isoelectronic species. Isoelectronic species, तो आइसो मीन्स होता है सेम, इलेक्ट्रॉनिक्स is for electron. तो species which have same number of electron, species which have same number of electron are called isoelectronic species. तो ऐसी स्पीसीज जिनके पास इलेक्ट्रॉन सेम सेम होते हैं, they are called isoelectronic species. Like example देखें अगर हम isoelectronic species का, तो like N three minus, O two minus, F minus, N E, N A plus, M G two plus, A L three plus. देखो नाइट्रोजन का नंबर सेवन होता है और इसमें तीन इलेक्ट्रॉन आ रखे हैं, दस इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन का आठ होता है, दो आ रखे हैं दस, और ऐसे ही इन सभी में कितने कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दस दस इलेक्ट्रॉन हैं। तो they all contain same number of electron, so they are isoelectronic. तो ऐसी स्पीसीज जिसमें इलेक्ट्रॉन सेम सेम होते हैं, they are called isoelectronic species. ठीक है, तो हमें जो रेडियस फाइंड करना होता है या जो हमें क्वेश्चन आते हैं वो दो टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं। या तो हमें isoelectronic species दे रखा होगा, उसमें हमें उसको अरेंज करना होगा साइज़ के बेस पे, या तो हमें सिंपल आयन दे रखा होगा, उसके पेरेंट एटम से मुझे उसका कंपैरिजन करना होगा। तो देखो दोनों क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहले देखो, अगर मेरे पास कोई भी कटायन है, तो लाइक सपोज टू एग्जांपल लेता हूँ मैं सी ए टू प्लस का। ठीक है, पहले कैल्शियम था, कैल्शियम से इलेक्ट्रॉन उसने लॉस किए, कहाँ पहुँच गया, C A two, C A two plus में पहुँच गया। तो इसमें अगर हम साइज़ देखें किसका साइज़ बड़ा होगा, देखो कैल्शियम में टोटल जो प्रोटॉन्स होते हैं वो बीस होते हैं अब जब कैल्शियम ने दो इलेक्ट्रॉन लूज़ कर दिए तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन है कितने बचे, अट्ठारह, और इसमें इलेक्ट्रॉन क्योंकि ये आयन इसका एटम है तो इलेक्ट्रॉन है इसमें बीस। अब देखो इसमें हो क्या रहा है, इसमें प्रोटॉन है बीस, प्रोटॉन तो कभी चेंज नहीं होते, इसमें भी प्रोटॉन है बीस, तो यहाँ पर बीस लोग मिलकर अट्ठारह लोगों को खींच रहे हैं और यहाँ पर बीस लोग मिलकर बीस लोग खींच रहे हैं, कौन ज़्यादा खींच लेगा? और बेसिक बात है यही खींचेगा, क्योंकि यहाँ पर बीस प्रोटॉन जो है वो अट्ठारह इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं। तो इस केस में the value of Z effective, Z effective क्या है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो जेड इफेक्टिव जो है वो कैल्शियम आयन का ज़्यादा है, इसीलिए इसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को खींच लिया जाएगा अंदर की तरफ, तो जो साइज़ है वो कैल्शियम का बड़ा होगा as compare to calcium ion, क्योंकि कैल्शियम आयन में क्या हुआ, ज़्यादा जेड इफेक्टिव था, जिसकी वजह से क्या हुआ, साइज़ छोटा हो गया, ठीक है। So in case of cations, अगर मैं कटाइंस की बात करूँ तो पेरेंट एटम जो होता है वो बड़ा होता है as compare to its ion. तो कटाइन की बात करें तो कटाइन में जो पेरेंट एटम होता है वो बड़ा होता है as compare to ion. Similarly अगर मैं अनायन देख लूँ तो अनायन कैसे होता है, it is form by the gain of electron. तो लाइक सपोज करो हम सी एल और सी एल माइनस की बात कर रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन जो होते हैं सत्रह इलेक्ट्रॉन इसमें है, इसने गेन कर रखा है, इसके बाद अठारह इलेक्ट्रॉन हो गए। बात करें प्रोटॉन्स की तो प्रोटॉन्स क्लोरीन में होते हैं सेवनटीन, इसमें भी सेवनटीन रहेंगे क्योंकि प्रोटॉन नंबर नेवर चेंजेस। अब देखो इसमें क्या है, इसमें सत्रह लोग मिलकर सत्रह को खींच रहे हैं और इसमें सत्रह लोग मिलकर अठारह को खींच रहे हैं, तो क्योंकि एक्स्ट्रा क्लोरीन आया हुआ है तो इस केस में क्या है, जो रिपल्शन है वो ज़्यादा हो गया, और रिपल्शन ज़्यादा हो गया तो साइज़ क्या हो जाएगा इसका, साइज़ बड़ा हो जाएगा। इसीलिए जो सी एल है और सी एल माइनस, उसमें से जो सी एल माइनस होगा chloride ion, it will be bigger as compare to the its parent atom. तो अनायन की बात करें तो अनायन में जो पेरेंट एटम होता है वो छोटा होता है as compare to its ion. तो अनायन में पेरेंट एटम छोटा होता है, कटायन में पेरेंट एटम बड़ा होता है, ठीक है। तो अभी तक हमने देख लिया कि आयंस क्या होते हैं, कटायंस अनायंस कैसे कैसे बनते हैं, isoelectronic species क्या होते हैं, electronic species having same number of electron, example भी देख लिया उसका। कटायंस में पेरेंट एटम और उसके आयन के बीच में साइज़ का कैसा कैसा रिलेशन होता है, सिमिलरली हमने देख लिया अनायंस के बारे में। सो ये सिंपल चीज़ें थी, ये सब आपको पता ही है। देखो इसका जो आयंस का वेरिएशन रहेगा, variation is like the radius. तो रेडियस अगर हम मूव करते हैं पीरियड में, तो क्योंकि पीरियड में मूव करते हुए जेड इफेक्टिव बढ़ता है, तो जेड इफेक्टिव और साइज़ कैसे वेरी करते हैं इन्वर्सली, तो जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो साइज़ क्या हो जाएगा, साइज़ विल डिक्रीज। जबकि अगर हम मूव करते हैं ग्रुप में, तो ग्रुप में मूव करते हुए जो शेल हैं, शेल बढ़ते हैं तो साइज़ भी बढ़ता है, ठीक है। तो सिंपल सा आयंस के केस में भी यही चीज़ चलेंगी, ठीक है। लाइक एक क्वेश्चन देखते हैं हम, लाइक सपोज करो हमारे पास O two minus, F minus, N A plus, N E और M G two plus, A L three plus हैं। ये हमें क्वेश्चन दे रखा है और बोला है arrange in increasing order of size, size के इंक्रीजिंग ऑर्डर में इनको अरेंज करना है, ठीक है। अब देखो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन देख लो सभी कितने कितने हैं, सभी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सभी में दस इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है। प्रोटॉन देख लो कितने कितने हैं, ऑक्सीजन में आठ प्रोटॉन है, फ्लोरीन में नौ, सोडियम में ग्यारह, नियॉन में दस, मैग्नीशियम में बारह, एल्यूमिनियम में तेरह। देखो सब में इलेक्ट्रॉन क्या है, सेम है, तो दे आर isoelectronic species, मगर सभी में जो प्रोटॉन नंबर है वो अलग अलग है। अब देखो सबसे ज़्यादा प्रोटॉन किस में है, सबसे ज़्यादा प्रोटॉन है एल्यूमिनियम में, तो एल्यूमिनियम में जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे ज़्यादा खींचेंगे, क्योंकि यहाँ पर तेरह लोग मिलकर दस लोग खींच रहे होंगे तो बहुत ज़्यादा खींच लेंगे। तो एल्यूमिनियम का साइज़ क्या होगा, सबसे छोटा होगा, तो एल्यूमिनियम जो है वो छोटा है। एल्यूमिनियम से बड़ा कौन होगा, मैग्नीशियम, क्योंकि मैग्नीशियम में बारह लोग खींचेंगे। देन फिर होगा सोडियम, देन फिर होगा नहीं, नियॉन नहीं होगा यहाँ पर। तो देखो होता क्या है कि इसको हम रखते हैं अभी बाहर, अभी देखते हैं इसके बारे में। देखो नियॉन जो होता है, नियॉन का हम vander wall radius मेजर करते हैं और vander wall radius अपने ग्रुप में सबसे बड़ा होता है। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि vander wall radius कैसे कैलकुलेट किया जाता है। जो दो नियरेस्ट एटम होते हैं उन नियरेस्ट एटम का जो रेडियस करते हैं calculate, that is van der Waals radius. तो ये तो ऑब्वियसली बात है बड़ा होगा कोवेलेंट और Ionic से। तो जहाँ पर भी नोबल गैस आ जाए, नोबल गैसेस अपने पीरियड में सबसे बड़े होते हैं, ठीक है। तो सबसे छोटा एल्यूमिनियम, उससे बड़ा magnesium, then sodium, fluorine, then उससे बड़ा ऑक्साइड, देन सबसे बड़ा नियॉन। तो ये हमारे पास सीक्वेंस आ जाएगा। एल्यूमिनियम जो है वो सबसे छोटा होगा और जो नियॉन है वो सबसे बड़ा होगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन इसका और देख लेते हैं। ये हमारे पास क्वेश्चन है, करना हमें वही है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ साइज में इसको अरेंज करना है। देखो समय कितने हैं, इसमें प्रोटॉन कितने हैं, सेवनटीन, इसमें एटीन, इसमें नाइनटीन, इसमें ट्वेंटी। इलेक्ट्रॉन देखें, सभी में जो इलेक्ट्रॉन हैं वो हैं टोटल एटीन इलेक्ट्रॉन। तो देखो कैल्शियम में बीस प्रोटॉन है, अट्ठारह को खींचेंगे, बहुत जोर से खींच लेंगे तो कैल्शियम जो है वो सबसे छोटा हो जाएगा। उससे बड़ा होगा पोटेशियम, उससे बड़ा होगा सी एल माइनस, आर्गन क्योंकि नोबल गैस है तो argon has the highest radii in its period, तो आर्गन क्या होगा, सबसे बड़ा होगा। अब हम देखेंगे प्रीवियस ईयर में आए हुए कुछ क्वेश्चंस डिपेंडिंग और related to the atomic radii. So let's start with the previous year question.
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो question 1, so question first is, ये हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं and the question is which one is the correct order of radius. हमें इसमें फाइंड करना है करेक्ट ऑर्डर ऑफ radius. चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें रेडियस का जो ऑर्डर है वो सबसे सही ऑर्डर क्या है। देखो सबसे पहला अगर देखते हैं तो एच माइनस सबसे बड़ा होगा, देन फिर पेरेंट एटम और जो कटायन होता है वो छोटा होता है। तो आंसर पहला यहाँ से मिल गया, तो द आंसर इज फर्स्ट। क्वेश्चन 2 देखते हैं। सो क्वेश्चन 2 इज, हमारे पास नाइट्राइड, ऑक्साइड और फ्लोराइड, ये तीन आयंस हैं और हमें इसको अरेंज करना है इंक्रीजिंग रेडियाई में, ठीक है। ये जे 2015 में आया था क्वेश्चन। देखो दे ऑल आर isoelectronic, तो isoelectronic में कैसे निकालते हैं साइज हमने देखा था। आप वीडियो पॉज करके इसे सॉल्व करके देखो, होता है, फिर आंसर बताते हैं इसका। देखो सभी में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 10 इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन में प्रोटॉन कितने हैं 7, ऑक्सीजन में 8, फ्लोरीन में 9। तो यहाँ पर क्योंकि 9 प्रोटॉन है तो जेड इफेक्टिव क्या होगा इसका, जेड इफेक्टिव हाईएस्ट होगा, और जेड इफेक्टिव हाईएस्ट होगा तो साइज़ जो है फ्लोरीन का सबसे छोटा होगा, उससे बड़ा ऑक्साइड और सबसे बड़ा नाइट्राइड। तो दिस इज द आंसर, सबसे छोटा fluoride, then oxide, then nitride. Now will see question number third. So हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है, ये हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे हैं and we have to find the increasing order of ionic radii. देखो सल्फाइड आयन जो है वो सबसे ज़्यादा नेगेटिव आयन लिए हुए हैं, नेगेटिव चार्ज लिए हुए हैं, तो उसका साइज सबसे बड़ा होगा, उससे छोटा क्लोराइड, ठीक है, मगर दिक्कत यहाँ पर आ गई, कैल्शियम के पास क्योंकि प्लस टू चार्ज है तो उसका जेड इफेक्टिव ज़्यादा होगा तो उसका साइज़ जो हो है सबसे छोटा होना चाहिए, मगर यहाँ पर गलत दे रखा है तो ये ऑप्शन नहीं होगा। कैल्शियम सबसे छोटा, ठीक है, पोटेशियम उससे बड़ा, क्लोरीन उससे बड़ा और सल्फर सबसे बड़ा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका बी। सब में कितने कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दैट इज टोटल 18, ऑल आर isoelectronic. तो अगर सारे के सारे isoelectronic हैं तो क्या देखो इनका जेड इफेक्टिव देखो, नंबर ऑफ प्रोटॉन देखो। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन जो है कैल्शियम में 20 होंगे, पोटेशियम में 19, क्लोरीन में 17 और सल्फर में 16। तो क्योंकि इसका जेड इफेक्टिव बहुत ज़्यादा है तो इसीलिए जो कैल्शियम का साइज़ है वो सबसे छोटा होगा। तो आंसर क्या हो गया, बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है हमारे पास नाइट्राइड, ऑक्साइड, फ्लोराइड, सोडियम और मैग्नीशियम। हमें इनको इंक्रीजिंग रेडियाई में अरेंज करना है। देखो सबसे छोटा कौन होगा, मैग्नीशियम, उससे बड़ा सोडियम, उससे बड़ा फ्लोरीन, उससे बड़ा ऑक्साइड और सबसे बड़ा होगा नाइट्राइड, क्योंकि इसके पास ज़्यादा नेगेटिव चार्ज है तो ज़्यादा रिपल्शन तो ज़्यादा साइज। तो this is the answer. Next question देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हमारे पास ये चार आयंस दे रखे हैं और हमें बताना है कि which one has the highest radius. देखो तो ये तो कटाइंस है, इनका तो रेडियस कम ही होगा, बचे कौन, फ्लोरीन और ऑक्साइड। isoelectronic है और isoelectronic में बड़े होने के लिए क्या होता है, नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होना चाहिए, तो ऑक्सीजन इसका आंसर है। ऑक्सीजन के पास चार्ज नेगेटिव सबसे ज़्यादा है।